Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. Friends, आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी ने थंबनेल पर देख ही लिया होगा, पॉलिटी जो अपना टॉपिक है और पॉलिटी से क्वेश्चन बनना स्वाभाविक सी बात है, यहाँ से प्रश्न बनता ही बनता है। तो पॉलिटी के हम 444 जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको देखने वाले हैं। आज का इस सेशन को अगर आप लोग देख लेते हैं तो डेफिनेटली मान लीजिए कि आपके पॉलिटी के 100% क्वेश्चंस अगर आपका वन डे एग्जाम है तो वहाँ पर छूटेगा ही नहीं, क्योंकि अक्सर क्वेश्चन इसी में से आता है और ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं जो कि एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा, तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने साथियों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा ताकि आपके साथ उनका भी भला हो सके। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और फर्स्ट क्वेश्चन के साथ देख लेते हैं। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के एक महत्वपूर्ण निर्णय में मुस्लिम पिताओं को भी आपराधिक प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के दायरे में ला दिया है, इस निर्णय में क्या है? तो इसका सही जवाब होगा तलाकशुदा पत्नी के साथ रह रहे बच्चों के बालिग होने तक पिता पर उनके खर्चे की जिम्मेदारी। नेक्स्ट क्वेश्चन और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण सवाल है। क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी पुनः कब और किस कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष बने थे? देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो हुई थी वो अठारह में हुई थी। एडविन ऑक्टिन ए ह्यूम यानी कि ए ओ ह्यूम की अध्यक्षता में हुई थी और इसके पहले जो अध्यक्ष थे पहले जो अध्यक्ष थे वो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। यह पुनः अठारह सौ बानवे में यानी कि लगभग सात साल बाद पुनः अठारह सौ बानवे में कांग्रेस के अध्यक्ष रहे और किस अधिवेशन में? इलाहाबाद के अधिवेशन में। ये जो अधिवेशन हुआ था कहाँ पर हुआ था? इलाहाबाद में हुआ था। नेक्स्ट है अपना, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता समाप्त करने का प्रावधान किया गया है? यानी कि छुआछूत को समाप्त करने का प्रावधान किया गया है। जब संविधान बनाया जा रहा था तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का चुनाव करते हैं महात्मा गांधी और महात्मा गांधी कहते हैं कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संविधान के बारे में जानकारी ज़्यादा रखते हैं, तो इनके नेतृत्व में अगर संविधान बनाया जाएगा तो ये भारत के भविष्य के लिए बेहतर होगा। तो जो महात्मा गांधी थे उनका हमेशा से और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इन दोनों का ही हमेशा से ये अस्पृश्यता यानी कि छुआछूत का अंत करने का प्रावधान रहता था। तो इसमें अनुच्छेद 17 डाला गया जो कि छुआछूत को समाप्त करने की बात कही गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल कब सेवानिवृत्त होते हैं?
कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल कब सेवानिवृत्त होते हैं? तो ये नियुक्ति के छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु पूरे करने पर सेवानिवृत्त होते हैं। तो इनकी जो उम्र सीमा होती है ये होती है छः वर्ष, जो कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत इनका सेवानिवृत्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? मुख्य चुनाव आयुक्त, तो मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति महोदया करते हैं। तो कौन करता है? राष्ट्रपति मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करते हैं। तो मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितना हो रहता है? तो इनका भी कार्यकाल छः वर्ष का रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी विधेयक को धन विधेयक होने का अंतिम निर्णय कौन देता है? कोई विधेयक मनी बिल है, धन विधेयक है या नहीं है, मनी बिल है या नहीं है, तो मनी बिल के बारे में आर्टिकल 110 यानी कि अनुच्छेद 110 के बारे में बात की गई है, जिसमें मनी बिल के बारे में बताया गया है। अब कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय लोकसभा का स्पीकर यानी कि लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष हैं आपका ओम बिरला, जो कि कोटा की बूंदी सीट से चुनाव लड़कर जीतकर आते हैं। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन है? तो ये जीवी मावलंकर हैं। ये भी आपको क्वेश्चन याद होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय या आत्मा, heart and soul of constitution कहा था? तो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की बात करें तो देखिए मौलिक अधिकारों की बात जो की जाती है वो की जाती है आर्टिकल 12 से 35 तक। तो ये भी प्रश्न आपसे पूछता है कि मौलिक अधिकार अनुच्छेद किन अनुच्छेदों में अंतर्गत आते हैं? तो मौलिक अधिकार भारत के संविधान के अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 के बीच में बात की गई है। और ये इसमें एक अनुच्छेद है जिसका नाम है आर्टिकल 32, जो कि क्या करता है, सुप्रीम कोर्ट को रिट जारी करने की अनुमति देता है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट रिट जारी कर सक आ, कर सकता है किसी के भी खिलाफ। ठीक, तो पांच प्रकार की रिट होती है जिसमें habeas corpus, mandamus, certiorari, quo warranto, ठीक, इस तरीके से होती हैं। तो इसको बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने क्या कहा था? आ, इसको बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने हृदय, संविधान की आत्मा ही हृदय कहा था, heart and soul of constitution कहा था। तो ये था आर्टिकल 32 और इसी को हम संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहते हैं। तो ये प्रश्न आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाने की स्थिति में क्या होता है? यदि किसी मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो इस स्थिति में मंत्री को क्या करना पड़ता है? त्यागपत्र देना पड़ता है मंत्री परिषद से।
मंत्रिपरिषद कितनी होगी, ये भी एक अपने आप में प्रश्न है। देखिए, जो कुल सीटें हैं उनका पंद्रह प्रतिशत सीट पर ही क्या होगा, मंत्रिपरिषद होगा। लेकिन दिल्ली के केस में थोड़ा अलग होता है। दिल्ली यानी कि क्योंकि यूनियन टेरिटरी यूनियन टेरिटरी है तो इसमें दस प्रतिशत से अधिक केंद्रीय जो केंद्रीय मंत्री है नहीं हो सकते। जबकि राज्य के क्षेत्र में बात की जाए या फिर सेंट्रल की बात की जाए तो यहाँ पर फिफ्टीन परसेंट यानी कि पंद्रह परसेंट से अधिक यहाँ पर मिनिस्टर्स नहीं हो सकते। नेक्स्ट डिस्कशन करते हैं तो नेक्स्ट में है जो आपका राज्यसभा है। राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनावों की घोषणा, अधिघोषणा कौन जारी करता है? तो यहाँ पर बात करें तो राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य जो वन बाई थर्ड मेंबर हैं उनका चुनाव हर दो वर्ष बाद होता है। तो चुनाव कब होता है? हर दो वर्ष बाद। तो राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं उनका जो छः वर्ष का उनका काल समय काल होता है, यानी कि छः वर्ष तक वो रहते हैं। और वन बाई थ्री का जो चुनाव है वो होता रहता है हर दो वर्ष बाद, ये कभी भी भंग न होने वाला है। और राज्यसभा के जो उप सभापति होते हैं वो उपराष्ट्रपति होते हैं। और राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनावों की अधिघोषणा कौन जारी करता है? तो निर्वाचन आयोग, जिसे हम इलेक्शन कमीशन कहते हैं। इलेक्शन कमीशन के बारे में बात करें तो आर्टिकल तीन सौ चौबीस के अंतर्गत किसके बारे में बात की गई है? इलेक्शन कमीशन के बारे में बात की गई है। तो अनुच्छेद 324 में इसके बारे में बात की गई है। नेक्स्ट है अपना, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा भंग कर सकता है? राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा भंग कर सकता है? तो अनुच्छेद पिचासी के अंतर्गत क्या कर सकता है? लोकसभा को भंग कर सकता है। क्या राज्यसभा कभी भंग होती है? राज्यसभा जिसे हम उच्च सदन के नाम से जानते हैं, शिक्षितों का सदन कहते हैं, बुजुर्गों का सदन कहते हैं, तो ये कभी भी भंग नहीं होती है, यानी कि राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के द्वारा प्रीवी पर्स मान्यताएँ और विशेषाधिकार समाप्त कर दिए गए? कौन सा समय अमेंडमेंट था जिसके द्वारा प्रिवी पर्स मान्यताएँ और विशेष का विशेषाधिकार समाप्त कर दिए गए? तो छब्बीसवां संवैधानिक संशोधन था उन्नीस सौ इकहत्तर में, ये इसके द्वारा प्रिवी पर्स और मान्यताएँ और विशेषाधिकार समाप्त कर दिए गए। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुसूची यानी कि शेड्यूल में राज्यपाल, राष्ट्रपति और भारत के मुख्य न्यायाधीश आदि के वेतन के बारे में दिया गया है? तो बात करें शेड्यूल्स की, तो जो मूल संविधान था यानी कि 1950 में जो मूल संविधान 26 जनवरी 1950 को जो अंगीकृत जो लागू किया गया था, उसमें अगर संविधान की बात करें तो यहाँ पर आठ शेड्यूल थे, यानी कि आठ अनुसूचियों की बात की गई थी। वर्तमान में जो अनुसूचियां हैं वो बारह अनुसूचियां हैं। कितनी हैं? बारह अनुसूचियां हैं, जिसमें से द्वितीय जो अनुसूची है, सेकंड वाली जो अनुसूची है, सेकंड शेड्यूल है, उसमें राज्यपाल, राष्ट्रपति और भारत के मुख्य न्यायाधीश के वेतन के बारे में बताया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने हेतु कितने दिन पूर्व उसे नोटिस देना होगा? तो राष्ट्रपति पर अगर आपको महाभियोग चलाना है तो कम से कम चौदह दिन पहले, कितने दिन पहले? चौदह दिन पहले आपको उनको नोटिस देना होगा। नेक्स्ट है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है? किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है? तो आर्टिकल 54 के तहत, आर्टिकल 54 के तहत राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है और आर्टिकल 52 में कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधान परिषद की कुल सदस्य संख्या का कितना भाग विधानसभा में चुनकर आता है? तो मैंने आपको अभी बताया था, प्रति दो वर्ष बाद इनका चुनाव होता है और एक बटा तिहाई सदस्यों का प्रति दो वर्ष पर चुनाव होता है। इनका जो कार्यकाल होता है वो छः वर्ष का होता है। कितने वर्ष का होता है कार्यकाल? छः वर्ष का होता है। राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होती, इसी तरीके से विधान परिषद भी कभी भी भंग नहीं होती। क्लियर है? नेक्स्ट अगर डिस्कशन करते हैं तो नेक्स्ट है अप्रत्याशित यानी कि अनफोर्सिन व्ययों की पूर्ति के लिए भारत की आकस्मिक निधि से कौन सा धन निकाल सकता है? अप्रत्याशित अनफोर्सिन व्ययों की पूर्ति के लिए भारत की आकस्मिक निधि से कौन धन निकाल सकता है? तो इसका सही जवाब होगा राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सामाजिक बुराई को दूर करने के लिए शारदा एक्ट बनाया गया था? जो शारदा एक्ट है ये किसके लिए बनाया गया था? तो शारदा एक्ट बाल विवाह को रोकने के लिए बनाया गया था। नेक्स्ट है, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी और इसी संविधान सभा में अस्थायी अध्यक्ष के तौर पर डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया था। फिर इसके बाद दूसरी संविधान सभा की बैठक होती है जो कि 11 दिसंबर 1946 को होती है। इसमें स्थायी अध्यक्ष के तौर पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि बाद में भारत के राष्ट्रपति भी बने, प्रथम राष्ट्रपति बने, उनको चुना जाता है स्थायी अध्यक्ष के तौर पर। इसके बाद 13 अगस्त 1946 को फिर संविधान की तीसरी बैठक होती है और इस तीसरी बैठक में पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा भारतीय संविधान की उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा के सामने रखा था। तो ये भी प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट है, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका सही जवाब होगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। भारत के पहले उप प्रधानमंत्री की बात करें तो भारत के पहले होम मिनिस्टर यानी कि गृह मंत्री की बात करें तो गृह मंत्री भी कौन थे भारत के पहले? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। भारत के पहले श्रम मंत्री कौन थे? श्रम मंत्री आपसे पूछ सकता है तो जगजीवन राम जो कि बिहार के थे, इन ये भारत के पहले आ, क्या थे?
श्रम मंत्री थे, श्रम मंत्री थे। भारत के पहले रक्षा मंत्री की बात करें तो बलदेव सिंह। कौन? बलदेव सिंह भारत के पहले रक्षा मंत्री थे। तो ये भी आपसे पूछ सकता है। भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भारत के पहले कानून मंत्री थे। प्रथम प्रधानमंत्री तो आपको पता ही है पंडित जवाहरलाल नेहरू, राष्ट्रपति आपको पता ही है doctor Rajendra Prasad. Next question देखते हैं। तो नेक्स्ट है, भारत में संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन किसके द्वारा होता है? भारत में संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन किसके द्वारा होता है? तो इसका सही जवाब होगा राष्ट्रपति के द्वारा होता है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, अखंडता शब्दों को किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? देखिए, भारतीय संविधान की बात करें तो इसकी प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द को 1976, 1976 में जब प्रधानमंत्री माननीय इंदिरा गांधी जी थी तो उस टाइम पर बयालीसवां संवैधानिक संशोधन किया जाता है और उसके द्वारा भारत की प्रस्तावना में सम, समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्दों को जोड़ा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, इनके आंसर आप लोग छापिए। क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? तो इसका सही जवाब है आर्टिकल 51 ए में। इसमें भारतीय संविधान के मौलिक कर्तव्यों की बात की गई है। मूल संविधान की बात करें तो मूल संविधान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या सात थी, लेकिन वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या छः है। तो ये भी आपसे पूछ सकता है। तो जिसमें समानता का अधिकार आता है, न्याय का अधिकार आता है, सामाजिक अधिकार आता है, आर्थिक अधिकार आता है, तो इस तरीके से छह अधिकारों की यहाँ पर बात की गई है। नेक्स्ट है, संविधान के किस संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से निकाल दिया गया? चूँकि संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार था, मौलिक अधिकार था तो कोई भी व्यक्ति जैसे रोड बनाना बनाना है, एयरपोर्ट वगैरह बनाना है, तो बनाने ही नहीं देते थे, क्योंकि वो उनके फंडामेंटल राइट्स का इश्यू बन जाता था। अगर ऐसा होता था तो सुप्रीम कोर्ट आड़े आ जाता था उनके मौलिक अधिकारों के संरक्षण के लिए। तो फिर चवालीसवां संवैधानिक संशोधन किया जाता है 1978 में, और इसमें आपका संपत्ति के अधिकार को जो कि किसमें था, आर्टिकल 51 में था, यहाँ से निकालकर आर्टिकल 300 क में पहुंचा दिया, यानी कि आर्टिकल 300 में पहुंचा दिया और संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से निकाल दिया गया और इसे एक कानूनी अधिकार बना दिया गया। क्या बना दिया गया? कानूनी अधिकार बना दिया गया। तो मौलिक अधिकार की श्रेणी से कानूनी अधिकार की श्रेणी में इसको पहुंचा दिया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत में राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे?
तो राज्यसभा की बात करें तो इसका जो कार्यकाल होता है वो छः वर्ष का होता है। इसके जो सभापति होते हैं वो भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा के सभापति होते हैं। और भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। इन्हीं के जन्मदिवस पर पाँच सितंबर, कब? पाँच सितंबर को टीचर्स डे मनाया जाता है। तो इन्हीं के जन्मदिवस पर मनाया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो भी थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया था। वर्तमान में कौन है? ओम बिरला हैं, जो कि कोटा के बूंदी सीट से हैं। और भारत के स्वतंत्र भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष की बात करें तो गणेश वासुदेव मावलंकर, जिसे जिन्हें हम जीवी मावलंकर के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत विशेष दर्जा प्राप्त है? तो इसका सही जवाब होगा आर्टिकल 370 के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा सदस्यों को शपथ कौन ग्रहण कराता है? तो लोकसभा के जितने भी सदस्य होते हैं उनको शपथ ग्रहण का कार्य जो कार्य है वो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग छापेंगे, मुझे उम्मीद है। संविधान के अनुच्छेद 75 में किसके बारे में चर्चा की गई है? संविधान के किस अनुच्छेद में, संविधान के अनुच्छेद 75 में किसके बारे में चर्चा की गई है? तो इसका सही जवाब होगा मंत्रिपरिषद के बारे में चर्चा की गई है। अभी आपसे पूछ ले 79, 80 और 81 में किसके बारे में चर्चा की गई है? तो 79 में है संसद, संसद, 80 में है आपका राज्यसभा और 81 में है आपका लोकसभा। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, तो यहाँ से प्रश्न पूछ सकता है। तो इसका सही जवाब होगा मंत्रिपरिषद के बारे में बात की गई है आर्टिकल 75 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी सदस्य द्वारा किसी अन्य सार्वजनिक महत्व के विषय पर विचार करने के लिए सदन की चल रही वर्तमान कार्यवाही बंद करने का प्रस्ताव क्या कहलाता है? मतलब आ, कोई कार्यवाही चल रही है और कोई सदस्य है और वो क्या कर रहा है कि वो चाहता है कि इस बात पर भी चर्चा हो, तो किसी सदस्य द्वारा किसी अन्य सार्वजनिक महत्व के विषय पर विचार करने के लिए सदन की चल रही वर्तमान कार्यवाही बंद करने का प्रस्ताव क्या कहलाता है? तो इसको बोलते हैं काम रोको प्रस्ताव। क्या बोलते हैं? काम रोको प्रस्ताव। नेक्स्ट है, संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत केंद्रीय सूची है जिसमें उसमें कितने विषय हैं? ये महत्वपूर्ण प्रश्न है बहुत ज़्यादा। तो संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत जो केंद्रीय सूची है उसमें कितने विषय हैं? तो 97 विषय हैं। कितने विषय हैं? सत्तानवे इसके अंतर्गत विषय हैं। और सातवीं अनुसूची के अंतर्गत ही बात की जाती है संघ सूची, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के बारे में। तो ये भी प्रश्न आपसे पूछ सकता है। और अनुसूचियों की संख्या कितनी है भारत में? तो अनु संविधान में तो बारह अनुसूचियों की सं, आ, संख्या है, जिसमें आर्टिकल सेवन में किसके बात में बात की गई है, तो जिसमें राज्य सूची, संघ सूची और संवर्ग सूची के बारे में बात की गई है और केंद्रीय सूची में सत्तानवे विषय हैं। तो ये भी प्रश्न आपसे कहीं ना कहीं पूछ सकता है। आठवीं अनुसूची की बात करें तो इसमें भाषाओं के बारे में बात की गई है। नौवीं अनुसूची में आपका भूमि सुधार के बारे में बात की गई है। दसवीं अनुसूची में एंटी डिफेक्शन लॉ यानी कि दल बदल कानून की बात की गई है। ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज व्यवस्था की बात की गई है और बारहवीं अनुसूची में नगर पालिका नगर निगम की बात की गई है। तो ये भी आपको महत्वपूर्ण है, याद होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन तथा पुनर्निरीक्षण किसके द्वारा किया जाता है? पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन तथा पुनर्निरीक्षण किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका सही जवाब है राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा। राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन और पुनर्निरीक्षण किया जाता है। नेक्स्ट है, पंचायती राज प्रणाली किस पर आधारित है? पंचायती राज प्रणाली की बात करें तो पंचायती राज प्रणाली डिसेंट्रलाइजेशन, जिसे हम सत्ता के विकेंद्रीकरण की बात करते हैं, सत्ता के विकेंद्रीकरण पर आधारित है पंचायती राज प्रणाली। जिसमें बात की जाए गांव, अगर गांव की बात की जाती है तो गांव का मुखिया होता है या प्रधान या सरपंच बनता है, उसी गांव में बीडीसी के तौर पर चुना जाता है, उसी गांव में से जिला पंचायत वगैरह भी वहाँ वोटिंग की जाती है और सदस्यगण भी यहाँ पर होते हैं। तो कहने का मतलब ये होता है कि यहाँ पर सत्ता का हस्तांतरण किया जाता है, एक तरीके से विकेंद्रीकरण किया जाता है, सत्ता को बांट दिया जाता है। नेक्स्ट है, भारत के प्रथम लोकसभा उपाध्यक्ष कौन है? तो ये प्रश्न आपसे जरूर पूछ सकता है। तो इसका सही जवाब है एम अनंत शयनम आयंगर। कौन है? एम अनंत शयनम आयंगर भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन है, किस एक्ट के तहत भारत सचिव की स्थापना की गई थी? तो किस एक्ट के तहत भारत सचिव की स्थापना हुई थी? तो भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन। तो भारत, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के तहत भारत सचिव की स्थापना की गई थी। और भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव किस एक्ट का पड़ा था? तो 1935 का था भारत संविधान, भारत शासन अधिनियम। इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। लगभग लगभग अगर बात की जाए तो 340 करीब, चालीस के करीब आर्टिकल इसी से एक तरीके से उठाए गए थे। नेक्स्ट अगर डिस्कशन करते हैं तो परिसीमन आयोग का पदेन सदस्य कौन होता है? परिसीमन आयोग का सदस्य कौन होता है? तो मुख्य चुनाव अधिकारी जो होता है वो परिसीमन आयोग का पदेन सदस्य होता है। तो प्रश्न कभी कभी पूछ लिया जाता है, परिसीमन आयोग का पदेन सदस्य कौन होता है? मुख्य चुनाव अधिकारी। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में यह उक्ति के केंद्रीय कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग में कोई व्यवधान न उपस्थित हो उल्लिखित है?
इसका सही जवाब है आर्टिकल 257। नेक्स्ट है, सार्वजनिक लेख, लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? सार्वजनिक लेखा समिति कहें या फिर इसको सार्वजनिक लोक लेखा समिति कहें तो लोक लेखा समिति में कुल सदस्यों की संख्या 22 होती है, जिसमें से 15 लोकसभा के होते हैं और 7 राज्यसभा के होते हैं। इस लोक लेखा समिति की बात करें तो इसका जो अध्यक्ष होता है वो विपक्ष का नेता जो होता है वो इसका हेड होता है, यानी कि अध्यक्ष होता है लोक लेखा समिति का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, किस संविधान संशोधन के तहत लोकसभा का कार्यकाल छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया? किस संविधान संशोधन के तहत लोकसभा का कार्यकाल छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया? तो इसका सही जवाब है चवालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। वन मिनट प्लीज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में मूल कर्तव्यों से संबंधित प्रावधान किस समिति की संस्तुतियों के आधार पर सम्मिलित किए गए? तो संविधान में मूल कर्तव्यों से संबंधित जो प्रावधान थे वो सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर क्या है सम्मिलित किए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, यदि भारत का राष्ट्रपति पद त्याग करना चाहता है तो उसे पद त्याग, पद त्याग का पत्र किसे भेजना पड़ता है? तो यदि भारत का राष्ट्रपति पद त्याग करना चाहता है तो उसे अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को भेजना होगा। किसको? उपराष्ट्रपति को भेजना होगा। और अगर वो शपथ लेते हैं तो उसको कौन शपथ दिलाएगा? तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उनको शपथ दिलाते हैं। नेक्स्ट है, वित्त आयोग का गठन होता है। वित्त आयोग का गठन होता है तो इसका सही जवाब है संविधान के प्रावधानों के अंतर्गत। तो वित्त आयोग का गठन होता है संविधान के प्रावधानों के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दसवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? दसवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही जवाब है केसी पंत। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित हैं? ये प्रश्न काफ़ी प्रचलित है और काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। भारत के संविधान में अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा संसद के पास हैं। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अंग नीति निर्देशक सिद्धांतों का स्रोत क्या है? तो नीति निर्देशक सिद्धांत जिनको हम डीपीएसपी के नाम से जानते हैं, directive principle of the state policies, इनको आयरलैंड के संविधान से लिया गया है और आर्टिकल थ्री थर्टी फाइव से लेके फिफ्टी वन तक डीपीएसपी के बारे में बात की गई है। डीपीएसपी एक तरीके से इस एक इस प्रकार का चेक है जिसका बैंक अपने आधार पर उसका लेन देन करेगी। तो ये के टी साहा ने कहा था। ऐसा प्रश्न भी आपसे पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान संशोधन की प्रक्रिया दी गई है? तो संविधान संशोधन की बात करें तो आर्टिकल 368 में। भारतीय संविधान की बात करें तो संविधान में तीन सौ पचानवे कुल मिलाकर अनुच्छेद हैं और इन तीन सौ पचानवे अनुच्छेदों में से आर्टिकल 368 संविधान में भी संशोधन करने की शक्ति प्रदान करता है। और यह कहाँ से लिया गया था? तो दक्षिण अफ्रीका यानी कि साउथ अफ्रीका के, साउथ अफ्रीका से ये लिया गया था, दक्षिण अफ्रीका से। नेक्स्ट है, समाजवाद वह टोपी है जो सुविधानुसार पहनी जा सकती है, यह किस प्रसिद्ध आलोचक का है? समाजवाद वह टोपी है जो सुविधानुसार पहनी जा सकती है, तो इसका सही जवाब है सी ई एम जोड़का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना प्रियम्बल में अभी तक कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? भारतीय संविधान की प्रस्तावना में अभी तक कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? तो सिर्फ एक बार संशोधन किया जा चुका है, चवालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा 1978 में हुआ था। और शायद ये सरदार स्वर्ण सिंह समिति, शायद मेरे को इतना याद आ रहा है, हालाँकि समिति के बारे में इतना याद नहीं है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं अगर किसी को पता है तो। तो इसमें अगर बात करें तो इसमें समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्दों को जोड़ा गया था। नेक्स्ट है, वह कौन सा अनुच्छेद है जिसके प्रावधानों के अंतर्गत अपवाद स्वरूप भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकरण प्रदान किया जाता है? तो इसका सही जवाब लिखिए, वह कौन सा अनुच्छेद है जिसके प्रावधानों के अंतर्गत अपवाद स्वरूप भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण द्वारा आदि अलंकरण प्रदान किया जाता है? तो आर्टिकल 18। देखिए अनुच्छेद 18 में बताया गया है, अनुच्छेद 18 में बताया गया है कि उपाधियों का अंत किया जाएगा, लेकिन भारत रत्न और पद्म विभूषण को इससे अलग रखा गया है। नेक्स्ट है कि संविधान संशोधन के तहत सिक्किम को भारत का 22वां राज्य घोषित किया गया। किस संविधान संशोधन के तहत सिक्किम को 22वां राज्य घोषित किया गया? तो भारत को बाईसवां राज्य, भारत का 22वां राज्य सिक्किम को घोषित किया गया 36वें संवैधानिक संशोधन द्वारा 1975 में। हालाँकि सिक्किम 1972 में ही मिल चुका था, लेकिन उसको एक तरीके से घोषणा उसकी 1975 में देखने को मिली थी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय या आत्मा, heart and soul of the constitution कहा था? तो आर्टिकल 32 को संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहा था। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान भारतीय संविधान संविधान सभा में कब अंगीकृत किया गया? देखिए जब अंगीकृत की बात की जाती है तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया था। चूँकि उन्नीस सौ उनतीस लाहौर अधिवेशन 26 जनवरी उन्नीस सौ 29 को लाहौर में रावी नदी के किनारे पर कांग्रेस का अधिवेशन होता है और जिसके अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। और इसी अधिवेशन के अंतर्गत भारत को पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वराज की मांग उठती है और तभी से यानी कि लगभग 1950 से 20 साल पहले ही भारत के स्वतंत्रता दिवस एक तरीके से मनाया जाता था, पूर्ण स्वराज के तौर पर मनाया जाता था। तो इसको दो वर्ष और आगे बढ़ाकर 26 जनवरी 1950 को भारत का जो संविधान था उसको लागू किया गया। तो अंगीकृत पूछता है तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास और लागू किया गया 26 जनवरी 1950। तो ये प्रश्न आपसे पूछ सकता है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, मूल अधिकार एवं राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में क्या अंतर अंतर है। देखिए, मूल अधिकार की बात करें तो जो मौलिक अधिकार हैं और DPSP directive principle of the state policy हैं। मूल अधिकारों के बारे में भारतीय संविधान में आर्टिकल 12 से 35 के अंतर्गत बात की गई है, जबकि नीति निर्देशक तत्वों के बारे में आर्टिकल 35 से 51 के बारे में बात की गई है। मूल अधिकारों की बात की जाए तो इनको आ, अमेरिका के संविधान से लिया गया है, जबकि डीपीएसपी को आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। आखिरकार इनमें अंतर क्या है? तो मूल अधिकारवाद योग्य है, जबकि नीति निर्देशक तत्व नहीं। दूसरे तौर पर मैं अपने स्तर पर बताता हूँ कि जो मूल अधिकार है, अगर आपके मूल अधिकारों का हनन हो रहा है तो आप भारत के सुप्रीम कोर्ट यानी कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय के पास जा सकते हैं और अपने अधिकारों के संरक्षण के लिए वहाँ पर आप पहुँच सकते हैं। लेकिन डीपीएसपी की बात करें तो आप किसी भी कोर्ट में किसी भी प्रकार का चैलेंज नहीं कर सकते directive principle of the state policies के लिए। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुसार राजनीतिक शक्ति का आधार है। भारतीय संविधान में राजनीतिक शक्ति का आधार है तो इसकी शक्ति का आधार है भारत की जनता, क्योंकि भारत की जनता ही चुनकर भेजती है सरकारों को। तो भारत की जनता क्या होगी? राजनीतिक शक्ति का आधार है। लोकतंत्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किसे कहा जाता है? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है बयालीसवां संवैधानिक संशोधन को कहा जाता है, क्योंकि इसमें एक तरीके से बहुत ज़्यादा परिवर्तन देखने को मिले थे, इसी वजह से इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा गया। और कब हुआ था? 1976 के अंतर्गत ये चीज़ देखने को मिली थी। नेक्स्ट है, संविधान, भारतीय संविधान किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है? अगर अमेरिका की बात की जाए तो अमेरिका में द्विकल आपकी नागरिकता प्राप्त होती है, लेकिन भारत में एकल नागरिकता प्राप्त होती है। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन में संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किया गया? तो बयालीसवां संवैधानिक संशोधन किया गया था 1976 में, और इसी में अखंडता समाजवाद और धर्मनिरपेक्ष शब्दों को जोड़ा गया था। नेक्स्ट है, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इनको कब चुना जाता है? तो 9 के बाद आता है आपका 11 दिसंबर को, और 9 दिसंबर को डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा इसके अस्थायी अध्यक्ष के तौर पर चुने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, इस क्वेश्चन का आंसर छापिए। क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? तो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से प्रभावित है और संविधान संशोधन की बात आर्टिकल 368 यानी कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में की जाती है। नेक्स्ट है, पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई है? पंचायती राज की बात करें तो 1992 में और एक था 1993 में, यानी कि उन्नीस सौ बानवे में और उन्नीस सौ तिरानवे में। उन्नीस सौ बानवे में ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया, उन्नीस सौ तिरानवे में बारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया। उन्नीस सौ बानवे की बात की जाए तो इसमें पंचायती राज यानी कि पंचायत स्तर पर भी अब चुनाव होगा और उन्नीस सौ तिरानवे में बारहवीं अनुसूची को जोड़ा, जिसमें बात की गई, जिसमें बात की गई नगर निगम नगर पालिकाओं के बारे में। नेक्स्ट अगर देखते हैं तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन संविधान के किस भाग में निहित है? तो डीपीएसपी का जो देखिए आपको कुछ नहीं याद करना, DPSP directive principle of the state policies, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, तो चार ही वर्ड हैं डीपीएसपी और भाग चार में ही यह आता है। भारत में भागों की बात करें, संविधान के कितने भाग हैं, कितने चैप्टर्स हैं, तो 22 चैप्टर हैं। कितने चैप्टर हैं? 22 चैप्टर हैं, 12 शेड्यूल्स हैं और आर्टिकल 395 हैं। ठीक है, तो ये भी प्रश्न पूछता है। क ख ग ख मिलाकर आपका चार सौ पैंतालीस के करीब बनते हैं, तो लगभग 445 हैं। क्लियर है? तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दल दल बदल विरोधी कानून संविधान कौन सा संशोधन संबंधित है? तो ये क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूँ। बयानवे सॉरी फिफ्टी टू यानी कि बानवेवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ पचास में, पिचासी में हुआ था, जिसमें दल बदल कानून लाया गया था। दल विरोधी, दल बदल विरोधी कानून लाया गया था, एंटी डिफेक्शन लॉ जिसमें लाया गया था। इसकी बात करें तो ये अनुसूची नंबर 10 में आता है एंटी डिफेक्शन लॉ। चलिए नेक्स्ट है, लोकसभा की सदस्यता हेतु न्यूनतम आयु सीमा कितनी है? लोकसभा की सदस्यता हेतु न्यूनतम आयु सीमा आपकी 25 वर्ष होनी चाहिए। यदि कोई व्यक्ति लोकसभा के माध्यम से भारत का प्रधानमंत्री बनना चाहता है तो उसकी उम्र सीमा न्यूनतम 25 वर्ष होनी चाहिए। यदि कोई व्यक्ति राज्यसभा से बनना चाहता है तो उसकी उम्र न्यूनतम कम से कम 30 वर्ष होनी चाहिए। यदि कोई व्यक्ति भारत का राष्ट्रपति, राज्यपाल बनना चाहता है या फिर मुख्य न्यायाधीश बनना चाहता है तो न्यूनतम उम्र सीमा कम से कम 35 वर्ष आपकी होनी चाहिए, तभी आप बन सकते हैं। नेक्स्ट है सतासीवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन का आधार किस जनगणना को निश्चित करता है? तो इसका सही वन मिनट, तो इसका सही जवाब होगा 2001 की जनगणना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है अपना, सरकारिया आयोग किस विषय से संबंधित था? इसका आंसर लिखिए, सरकारिया आयोग किस विषय से संबंधित था? तो आर्टिकल 85 के अंतर्गत अनुच्छेद 85 से संबंधित है सरकारिया आयोग। नेक्स्ट है, सरकारिया आयोग किस विषय से संबंधित था? तो केंद्र राज्य विषय से संबंधित था। यह क्वेश्चन गलत छप गया है, आप लोग इसको छोड़ दीजिएगा। सरकारिया आयोग किस विषय से संबंधित था? तो केंद्र और राज्यों के बीच में संबंधों की जांच के लिए सरकारी आयोग बनाया गया। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में प्रदत्त मूलभूत अधिकारों को नियमित निलंबित करने वाली सत्ता है। तो भारतीय संविधान में प्रदत्त मूलभूत अधिकारों को निलंबित करने वाली सत्ता कौन है? राष्ट्रपति है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में किस संशोधन द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया? तो नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा सम्मिलित किया गया। नेक्स्ट है, योजना आयोग का गठन 1950 में किसके द्वारा हुआ? योजना आयोग का गठन 1950 में मंत्रिमंडल के निर्णय द्वारा हुआ। नेक्स्ट है, संविधान सभा के सदस्यों को किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? संविधान सभा के सदस्यों को किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? तो इसका सही जवाब है प्रांतों की विधानसभाओं ने। शुरुआत में बात की जाए, जब पाकिस्तान अलग ना हुआ था उससे पहले भारतीय संविधान सभा में 389 मेंबर थे, लेकिन पाकिस्तान के अलग होने पर इसमें से 90 मेंबर हट जाते हैं और कुल मिलाकर दो सौ निन्यानवे मेंबर इसमें बचते हैं, जिसमें प्रांतीय विधानसभाओं से और जो राजा महाराणा महाराजा हुआ करते थे उनसे और कुछ अंग्रेज भी इसमें सम्मिलित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन का आंसर आप लोग छापिए। क्वेश्चन है, किस वर्ष गोवा सहित अन्य पुर्तगाली बस्तियों को भारतीय संघ का राज्य क्षेत्र बनाया गया? तो गोवा सहित अन्य पुर्तगाली बस्तियों को कब? तो देखिए, सबसे पहले भारत में कौन आया था? सबसे पहले आए थे पुर्तगाली, उसके बाद आए थे आपका डच, उसके बाद अंग्रेज आए थे, फिर आए थे आपके टेनिस और उसके बाद आए थे आपके फ्रांसीसी। तो सबसे पहले आए थे पुर्तगाली और सबसे बाद में गए थे, यानी कि 1962, 1962 में पुर्तगाली गोवा को छोड़कर गए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार किस देश के संविधान से लिया गया? तो मूल कर्तव्यों की बात की जाए तो इसका सही जवाब होगा सोवियत संघ के संविधान से। नेक्स्ट है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व तो एक ऐसा चेक है जिसका भुगतान बैंक की सुविधा अनुसार किया जाएगा, यह कथन किसका है? तो थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया था, डीपीएसपी आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। 35 से इक्यावन के बीच में डीपीएसपी के बारे में बात की गई है और डीपीएसपी के लिए किसी भी कोर्ट में चुनौती नहीं दी जा सकती। डीपीएसपी एक ऐसा चेक है जिसका बैंक भुगतान बैंक सुविधा अनुसार किया जाएगा। तो इसका सही जवाब है के टी शाह। नेक्स्ट है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के संशोधन हेतु क्या संसद को विशेष बहुमत या कम से कम आधे राज्यों का अनुसमर्थन आवश्यक है? तो भारतीय संविधान के किसी अनुच्छेद में यदि संशोधन करना है तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत कर सकते हैं। यह दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। इसके अनुसार यदि संसद को विशेष बहुमत या कम से आधे राज्यों का अनुसमर्थन आवश्यक है, आवश्यक है, आवश्यक है तो आप अनुच्छेद में समर यानी कि संशोधन कर सकते हैं। यानी कि आपको चाहे तो विशेष बहुमत होना चाहिए या फिर आधे से अधिक बहुमत होना चाहिए, आप उसमें संशोधन कर सकते हैं, किंतु सभी संशोधन को नहीं कर सकते। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र बनने के लिए किसी व्यक्ति की आयु पूर्ण होनी चाहिए। तो कम से कम 35 वर्ष आयु पूर्ण होनी चाहिए और वह पागल ना हो, दिवालिया ना हो, भारत का नागरिक होना चाहिए। और बात की जाए तो राज्यपाल की भी बात की जाए तो राज्यपाल भी कम से कम 35 वर्ष की आयु होनी चाहिए। नेक्स्ट है, उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदाता होते हैं। तो इसका सही जवाब होगा लोकसभा और राज्यसभा के जो सभी सदस्य होते हैं वो उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदाता होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के प्रदत्त मूल अधिकारों को निलंबित करने वाली सत्ता है। तो इसका सही जवाब है राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, ब्रिटिश संसद द्वारा इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट कब पारित किया गया? ब्रिटिश संसद द्वारा इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट कब पारित किया गया? तो जुलाई 1947 को ब्रिटिश संसद द्वारा इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट पारित किया गया। कब? जुलाई 1947। नेक्स्ट है, संविधान बनाने वाली प्रारूप समिति, जिसे हम ड्राफ्ट कमेटी के नाम से जानते हैं, कि अध्यक्ष कौन थे? तो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ड्राफ्ट कमेटी के अध्यक्ष थे। ड्राफ्ट कमेटी में अगर सदस्यों की संख्या की बात करें तो इसमें सदस्यों की संख्या थी सात। इसी तरीके से जिस तरीके से संविधान बनाने वाली प्रारूप समिति थी, कुल मिलाकर समितियों की संख्या 22 थी। ऐसे 22 समितियां बनाई गई थी, जिसमें से 8 प्रमुख समिति थी, जिसमें अगर हम बात करें संघ संविधान समिति की बात करें तो इसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। प्रांतीय संविधान समिति की बात करें तो इसके अध्यक्ष कौन थे?
आपका और सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। इसके बाद अगर हम बात करते हैं संचालन समिति की बात करते हैं तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संचालन समिति के अध्यक्ष थे। ध्वजारोहण समिति की बात करें तो जे बी कृपलानी इसके अध्यक्ष थे। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। नेक्स्ट है, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन संबंधित है। देखिए, भारतीय संविधान में आपातकाल के बारे में तीन अनुच्छेदों में बात की गई है, जिसमें आर्टिकल 352, 356 और 360 के बारे में बात की गई है। 352 में यानी कि अनुच्छेद तीन सौ बावन में नेशनल इमरजेंसी के बारे में बात की गई है। यदि राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जाता है, जैसे मान लीजिए बाह्य आक्रमण आक्रमण हो जाता है, उस स्थिति में अक्सर देखा जाता है कि आर्टिकल 352 को लगाया जाता है। आर्टिकल 356 जो राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है और ये अब तक भारत में 100 से अधिक बार लगाया जा चुका है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आर्टिकल 356 के बारे में स्पेशली तौर पर कहते थे कि इससे बचना चाहिए, न लगाया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। आर्टिकल 360 के बारे में बात करें, अनुच्छेद 360 भारत में आज तक कभी भी 360 आर्टिकल को नहीं लगाया गया है, जो कि वित्तीय आपातकाल को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, इस क्वेश्चन का भी आंसर छापिए। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में प्रथम संशोधन कब किया गया? आपने अक्सर सुना ही होगा केशवानंद भारती केस। केशवानंद भारती केस जो कि संबंधित था भूमि सुधार से, भूमि सुधार से था, इसलिए केशवानंद भारती केस ये उन्नीस सौ इक्यावन में यानी कि 1951 में प्रथम संशोधन भारत के संविधान में किया गया था। नेक्स्ट है, कैबिनेट मिशन योजना में क्या संविधान निर्माण के लिए प्रस्तावित संविधान सभा को वयस्क मताधिकार के आधार पर निर्वाचित करने को स्वीकार किया था? तो इसका सही जवाब है नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, राज्यसभा में राज्यों को प्रतिनिधित्व किस राज्य का और कितना है? तो यहाँ उत्तर प्रदेश का है, जो कि राज्यसभा से 31 सीटें उत्तर प्रदेश से आती हैं। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचन मंडल के सदस्य कौन होते हैं? तो भारत में राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचन मंडल के सदस्य लोकसभा, राज्यसभा और राज्य विधानसभाओं के सभी निर्वाचित सदस्य होते हैं। तो कौन होता है? लोकसभा होती है, राज्यसभा होती है, राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य होते हैं। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्य और शक्तियां वर्णित हैं? Controller and auditor general of India की बात करें तो इसके जो अनुच्छेद एक सौ उनचास में बात की गई है और इसके कर्तव्य और शक्तियों की बात आर्टिकल 149 में बात की गई है, जिसे हम भारत के सीएजी के नाम से जानते हैं। प्रतिवर्ष आपने देखा होगा सीओजी की तरफ से घोटाले वगैरह की रिपोर्ट भी आती रहती है और सीएजी रिपोर्ट एक तरीके से जारी करता रहता है। नेक्स्ट है, संविधान की अनुसूची में दल, दल परिवर्तन के आधार पर अयोग्यता के बारे में उपबंध है।
तो भारतीय संविधान की बात करी जाए तो इसमें बारह अनुसूचियाँ हैं, जिसमें से दसवीं अनुसूची यानी कि एंटी डिफेक्शन लॉ जो कि दसवीं अनुसूची है और दल परिवर्तन के आधार पर अयोग्यता के बारे में उपबंध है। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली, जिसे हम एकल सं, एकल मत संक्रमणीय पद्धति कहते हैं, के आधार पर एकल संक्रमणीय मतदान द्वारा होता है। अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली तथा एकल संक्रमणीय मतदान का क्या तात्पर्य है? तो ये इसका तात्पर्य है सभी विधानसभाओं के, तो इसका आंसर नहीं दे रखा है। इसमें क्या होता है, सभी विधानसभाओं के सदस्य भाग लेते हैं, लोकसभा के सदस्य भाग लेते हैं और राज्यसभा के सदस्य भी इसमें भाग लेते हैं। नेक्स्ट है अपना, किसकी अनुमति के बिना राज्य की विधानसभा में कोई धन विधेयक पेश नहीं किया जा सकता? अगर राज्य की विधानसभा की बात की जाए तो यहाँ पर राज्यपाल की अनुमति के बिना कोई भी धन विधेयक पेश नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल राष्ट्रपति का अभिभाषण तैयार करती है। एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? तो कम से कम दो बार संसद की बैठक होना अनिवार्य है। नेक्स्ट है, भारत में वह मंत्री जो संसद के दोनों सदनों में से किसी सदन का सदस्य नहीं है, उसे कितने समय बाद मंत्री पद से मुक्त हो जाना पड़ेगा? यदि कोई व्यक्ति ना तो राज्यसभा का सदस्य है, ना ही लोकसभा का सदस्य है, ना ही विधानसभा का सदस्य है, ना ही विधान परिषद का सदस्य है, तो वह व्यक्ति छः महीने बाद अपने पद से मुक्त हो जाएगा। नेक्स्ट है, या फिर छः महीने के अंतर्गत किसी भी सदन से वह सदस्यता प्राप्त कर लेता है तो वो बना भी रहेगा। किसी राज्य का लोकसभा और राज्यसभा में सबसे अधिक प्रतिनिधित्व है। लोकसभा और राज्यसभा की बात करें तो उत्तर प्रदेश की राज्यसभा से 31 सीट और लोकसभा से कुल मिलाकर 80 सीट आती हैं, जबकि विधानसभा से 403 सीटों पर यहाँ पर चुनाव होता है। तो लोकसभा की 80, राज्यसभा की 31 और विधानसभा की आपकी 403 है। तो मैंने टोटल डेटा ही बता दिया आपको। नेक्स्ट है, भारत सरकार का मुख्य विधि परामर्शदाता कौन होता है? भारत सरकार का मुख्य विधि परामर्शदाता या फिर भारत का सबसे बड़ा आप वकील कह सकते हो, तो वो कौन होता है भारत सरकार का? आर्टिकल 76 के बारे में बात की गई है, जिसमें भारत के महान्यायवादी के बारे में बात की गई है, attorney general of India A G O I, यानी कि attorney general of India Bharat का महान्यायवादी भारत सरकार का मुख्य विधि परामर्शदाता होता है। नेक्स्ट है, संविधान की किस अनुसूची में केंद्र और राज्यों के बीच वैधानिक शक्तियों का बंटवारा हुआ है? तो केंद्र और राज्यों के बीच वैधानिक शक्तियों का बंटवारा सातवीं अनुसूची के थ्रू हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कानून निर्माण हेतु प्रस्तावित विधेयक के कितने बयान बयान होते हैं? कानून निर्माण हेतु प्रस्तावित विधेयक के कितने बयान होते हैं? तो ये तीन। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति कितने समयांतराल के पश्चात वित्त आयोग का गठन करता है? वित्त आयोग की बात करें तो आर्टिकल 280 यानी कि अनुच्छेद 280 में फाइनेंस कमीशन की बात की गई है और राष्ट्रपति कितने समय अंतराल पश्चात वित्त आयोग का गठन करता है? तो प्रत्येक पाँच वर्ष बाद वित्त आयोग का गठन करता है। नेक्स्ट है, संविधान सभा के प्रारूपण समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। इस समिति में सदस्यों की संख्या कितनी थी? सात थी, जो कि मैं पहले बता चुका हूँ। नेक्स्ट है, संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकार के प्रावधानों को शामिल किया गया है? तो भाग तीन में मौलिक अधिकार के प्रावधानों को शामिल किया गया है, जबकि भाग चार में डीपीएसपी राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को शामिल किया गया है, जबकि भाग चार अ में मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया है। नेक्स्ट है, संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता का अलग से उल्लेख नहीं है, यह स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में अंतर्निहित है? संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता अलग से संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता का अलग से उल्लेख नहीं है, यह स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में अंतर्निहित है? तो इसका सही जवाब है आर्टिकल 19 व क में। नेक्स्ट है, राज्यसभा और लोकसभा के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो राज्यसभा और लोकसभा के संयुक्त अधिवेशन को बुलाने का जो कार्य होता है वो राष्ट्रपति का होता है, जबकि इसकी अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा की जाती है, जिसे हम स्वयं जॉइंट सिटिंग के नाम से जानते हैं। जॉइंट सिटिंग किस आर्टिकल के अंतर्गत बात की गई है? तो आर्टिकल 108 यानी कि अनुच्छेद 108 में आपका जॉइंट सिटिंग यानी कि संयुक्त बैठक के बारे में बात की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, पांडिचेरी के प्रशासक तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह के प्रशासक को क्या कहते हैं? तो पांडिचेरी हुआ, अंडमान निकोबार हुआ, ये एक तरीके से यूनियन टेरिटरीज हैं और इनके जो प्रशासक होते हैं वो उपराज्यपाल होते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर कहते हैं। बिहार में लोकसभा तथा राज्यसभा के लिए कितनी सीट निर्धारित की गई हैं? तो बिहार में लोकसभा की 40 और राज्यसभा की 16 सीट निर्धारित है। नेक्स्ट है, भारतीय संघ की कार्यपालिका का प्रधान राष्ट्रपति है और उसमें संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित है। राष्ट्रपति इस शक्ति का प्रयोग किसकी सहायता से करता है? तो इसका सही जवाब है केंद्रीय मंत्रिमंडल की सहायता से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधान परिषदों में सर्वप्रथम किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीयों को प्रतिनिधित्व दिया गया?
तो इसका सही जवाब है 1909 के अधिनियम के अंतर्गत। विधान परिषदों में सर्वप्रथम किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीयों को प्रतिनिधित्व दिया गया? तो 1909 के अधिनियम के अंतर्गत। नेक्स्ट है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, छब्बीस जनवरी 1950 के मध्य भारत की, भारत का राजनीतिक दर्जा क्या था? तो ये था ब्रिटिश राष्ट्रकुल का एक अधिराज्य, डोमिनियन स्टेट था इस समय तक। नेक्स्ट है, किसकी अनुमति से कोई भारतीय नागरिक विदेशी सरकार से कोई उपाधि या सम्मान प्राप्त कर सकता है? तो उपाधियों का अंत की बात की गई है आर्टिकल 18 यानी कि अनुच्छेद 18 में उपाधियों के अंत की बात की गई है। जबकि अगर कोई व्यक्ति विदेशी आ, मतलब किसी भारतीय नागरिक को विदेश से कोई उपाधि प्राप्त होती है, सम्मान प्राप्त होता है, तो उसको अनुमति लेनी पड़ेगी भारत के राष्ट्रपति की अनुमति से। नेक्स्ट है, संविधान के किस संशोधन द्वारा मौलिक अधिकारों की संख्या घटा दी गई? तो इसका सही जवाब है चवालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा मौलिक अधिकारों की संख्या घटा दी गई। नेक्स्ट है, राजस्थान उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो इसका सही जवाब है जोधपुर के अंतर्गत। और उत्तर प्रदेश की बात करें तो आपका इलाहाबाद के अंतर्गत, और बिहार की बात करें तो पटना के अंतर्गत, दिल्ली की बात करें तो दिल्ली का हाई कोर्ट है ही। तो इस तरीके से प्रश्न आपसे पूछ सकता है। नेक्स्ट है, भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो इसका सही जवाब है सुकुमार सेन। कौन? सुकुमार सेन भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सर्वोच्च विधि है? तो भारत की सर्वोच्च विधि भारत का संविधान है। नेक्स्ट है, समान न्याय और निःशुल्क विधि सहायता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? समान न्याय और निःशुल्क विधि सहायता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 39 ए में। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की संघ और राज्य, राज्यों के बीच शक्ति विभाजन की विधि किस देश के संघ की प्रेरणा पर आधारित है? तो इसका सही जवाब है जहाँ राज्य और संघ की शक्तियों का बंटवारा किया गया है, कनाडा के संविधान से इसको लिया गया है। नेक्स्ट है, संसद का अधिवेशन प्रारंभ होने के कितने दिन पश्चात अध्यादेश अप्रभावी हो जाता है यदि इस बीच संसद का एक प्रस्ताव द्वारा उस पर अपनी स्वीकृति न दे दे? तो इसका सही जवाब है छह सप्ताह तक। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? तो इसका सही जवाब है अनुच्छेद 40 के तहत। नेक्स्ट है, भारतीयों को सत्ता के हस्तांतरण का उल्लेख सर्वप्रथम किया गया, तो इसका सही जवाब है 1942 यानी कि अनुच्छेद 1942 क्रिप्स प्रस्ताव के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था?
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के बारे में बात करें तो इसके सबसे ज़्यादा समय तक अध्यक्ष रहने वाले व्यक्ति थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। ये 1940 से 1940 से 1945 तक भारतीय कांग्रेस के, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, <coughs> लगभग छः वर्ष तक रहे थे। इसके बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आज़ाद हुआ था तो उस समय अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी। नेक्स्ट है, यह कथन किसका है कि भारत का संविधान संघीय कम और एकात्मक अधिक है? तो ये इसका सही जवाब है के सी वियर का ये कहना था। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय किस देश में स्थित है? तो मनीला फिलीपींस के अंतर्गत इसका मुख्यालय है। तो फिलीपींस के अंतर्गत है मनीला शहर, जिसमें एशियाई डेवलपमेंट बैंक एडीबी का मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट है, बियरर बॉन्ड स्कीम <coughs> का उद्देश्य क्या था? <coughs> सॉरी, तो इसका सही जवाब है काले धन की निकासी बियरर बॉन्ड स्कीम का उद्देश्य था। नेक्स्ट है, ब्याज दर किस नीति से संबंधित है? ब्याज दर किस नीति से संबंधित है? तो मौद्रिक नीति से संबंधित है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? तो उन्नीस सौ तिरपन में। कब? उन्नीस सौ सॉरी बावन में राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया था। नेक्स्ट है, शेयर बाजार में अल्फा फैक्टर का क्या अर्थ है? तो इसका सही जवाब है वह अवधारणा जो किसी शेयर को अंतर्निष्ठ अस्थिरता को मापन करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में संविधान सभा का गठन किस योजना के प्रस्तावों के अनुसार किया गया? तो इसका सही जवाब है कैबिनेट मिशन योजना के तहत भारतीय भारत में संविधान सभा का गठन किया गया था 1946 में। और कैबिनेट मिशन आया था जिसमें तीन सदस्यीय समिति थी और जिसमें आपका अलेक्जेंडर था, लॉरेंस पेंथिक था जो कि उसके अध्यक्ष थे। अनुसूचित अनुसूचित और जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में प्रावधान संविधान की किस अनुसूची में किया गया है? तो पांचवी और छठवीं अनुसूची में किया गया है अनुसूचित और जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में। नेक्स्ट है, संविधान का प्रारूप संविधान सभा ने कब स्वीकृत किया? तो ये अंगीकृत किया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, जबकि इसका पालन किया गया था 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम किस अधिनियम के द्वारा भारत के प्रांतों में आंशिक उत्तरदायी शासन की स्थापना की गई? तो 1919 के भारत शासन अधिनियम के द्वारा। नेक्स्ट है, भारत के शासनाध्यक्ष का संबोधन किसके लिए किया जाता है? तो भारत के शासनाध्यक्ष का संबोधन किसके लिए किया जाता है? तो ये प्रधानमंत्री के लिए किया जाता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त संसदीय समिति के अध्यक्ष का मनोनयन किसके द्वारा किया जाता है? तो संयुक्त संसदीय समिति के मनोनयन का आ, किया जाता है वो लोकसभा अध्यक्ष द्वारा। धन विधेयक के संबंध में राज्यसभा को किस प्रकार का अधिकार है? तो केवल सिफारिश का अधिकार है। नेक्स्ट है, लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन कौन करता है? लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन कौन करता है? तो परिसीमन आयोग करता है। नेक्स्ट है, भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या कितनी है? तो भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या कितनी है? चौबीस ना होके वर्तमान में पच्चीस है। नेक्स्ट है, भारत में वर्तमान में कुल कितने राज्य हैं? तो उनतीस राज्य। नेक्स्ट है, यदि कोई व्यक्ति अपनी इच्छा से विदेशी राज्य की नागरिकता अर्जित कर लेता है और उसकी भारतीय नागरिकता का क्या होता है? तो वह स्वतः समाप्त हो जाती है यदि वह विदेशी नागरिकता प्राप्त कर लेता है तो। नेक्स्ट है, सदस्य संख्या के आधार पर भारत की सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन है। तो इसका सही जवाब है INTUC, I N T U C, Indian National Trade Union Congress. Next है, किस अधिनियम के द्वारा भारत में वर्ग, जाति, धर्म आदि के आधार पर पृथक निर्वाचित क्षेत्र बनाने का प्रावधान किया गया? तो उन भारत सरकार अधिनियम 1909 मोर्ले मिंटो रिफॉर्म के आधार पर। नेक्स्ट है, अंतर्राज्यीय परिषद के संबंध में उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो इसका सही जवाब है 263। नेक्स्ट है, सरकारी उपक्रम समिति वित्तीय समिति में कुल 22 सदस्य होते हैं। लोकसभा और राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? तो लोकसभा से 15 और राज्यसभा से 7 होते हैं, जिसको हम लोक लेखा समिति कहते हैं और इसका अध्यक्ष विपक्ष का नेता होता है। नेक्स्ट है, राजस्थान उच्च न्यायालय और इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो राजस्थान उच्च न्यायालय और इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ उनचास और अठारह सौ छियासठ को हुई थी। तो राजस्थान उच्च न्यायालय उन्नीस सौ उनचास, इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना अठारह सौ छियासठ ईस्वी को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री एवं लोकसभा के निर्वाचन संबंधी विवाद न्यायालय के क्षेत्राधिकार से बाहर किया गया है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और लोकसभा के निर्वाचन संबंधी विवाद न्यायालय के क्षेत्राधिकार से बाहर किया गया है, तो इसका है 39 यानी कि 1975 के तहत। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित बात वर्णित है? अनुच्छेद 19 में। राष्ट्रपति किस सूची के विषयों पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता? तो राष्ट्रपति राज्य सूची के विषयों पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति जो अध्यादेश जारी करता है आर्टिकल 123 के तहत करता है, जबकि राज्यपाल जो अनुच्छेद अध्यादेश जारी करता है 213 के तहत करता है। सर्वप्रथम किस राज्य में लोक अदालत आयोजित की गई? तो ये लोक अदालत है वो गुजरात में आयोजित की गई। बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा संविधान की किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा जाता है? तो आर्टिकल 51 ए में। संविधान के संरक्षक के रूप में सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार विश्व के किस संविधान से लिया गया है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। संविधान के संरक्षक के रूप में सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? तो भारत की जनता में। विश्व एकमात्र हिंदू राष्ट्र नाम बताइए। तो नेपाल। विश्व का एकमात्र हिंदू राष्ट्र का नाम क्या है? नेपाल। भारत का प्रथम विधि अधिकारी कौन है? तो भारत का महान्यायवादी भारत का प्रथम विधि अधिकारी है। नेक्स्ट है, भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य कब घोषित किया गया? तो 26 जनवरी 1950 को। मूल अधिकारों को सर्वप्रथम किस देश के संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई? तो संयुक्त राज्य अमेरिका। अखिल भारतीय सेवाओं के सर्जन कौन कर सकता है? तो राज्यसभा कर सकती है दो बटे तीन बहुमत से। नेक्स्ट है, लोकसभा में विपक्षी दल के नेता के रूप में मान्यता प्राप्त करने के लिए दल द्वारा न्यूनतम कितने प्रतिशत सीटें प्राप्त करना आवश्यक है? तो कम से कम दस प्रतिशत सीटें आपके पास होनी ही चाहिए। तो दोस्तों।